30 मार्च यानी Ram Navami का दिन सिनेमाई फ्रंट पर काफी दिलचस्प होने वाला है। इस दिन दो सुपरस्टार्स की पिक्चरें एक साथ रिलीज हो रही हैं। पहली है अजय देवगन की भोला और दूसरी है Telugu एक्टर नानी की दसरा। ये वही नानी हैं जिनकी फिल्म जर्सी के रीमेक में शाहिद कपूर ने काम किया था। दसरा और भोला अपनी अपनी जगह पर दोनों एक्टर्स के लिए बड़ी फिल्में हैं। भोला को अजय देवगन ने खुद डायरेक्ट किया है। ऐसे में आप अंदाजा लगा सकते हैं कि ये फिल्म उनके लिए कितना मायने रखती है। वहीं दसरा नानी की पहली पैन इंडिया फिल्म है। ऐसे में उनके लिए भी ये पिक्चर बहुत अहम है। इसलिए दोनों प्रमोशनल लेवल पर पूरा जोर लगा रहे हैं। ये कट थ्रोट कंपटीशन का दौर है। इस दौर में नानी ने एक ऐसी बात कही जो दिल खुश करने जैसी है। कोईमोई में छपी खबर के मुताबिक नानी से जब दसरा और भोला के क्लैश के बारे में पूछा गया तो उन्होंने कहा कि वो अजय देवगन को बहुत चाहते हैं, क्लैश जैसी कोई चीज नहीं है। अपनी फिल्म के प्रमोशन के बीच उन्होंने भोला देखने की भी अपील की। उनका कहना था, हम सब अजय देवगन से प्यार करते हैं, मुझे नहीं लगता हमारे बीच कोई क्लैश है। मैं सबसे गुजारिश करता हूं कि सुबह भोला देखें और शाम को दसरा। नानी ने अपनी फिल्म को लेकर भी बात की, उससे कनेक्ट करने का रीजन भी बताया। कुछ इमोशंस होते हैं जिनसे हम सब रिलेट कर सकते हैं। ये एक ऐसी कहानी है जो हमारे डायरेक्टर ने खुद जी है। ये उनकी असली कहानी है। उनके पिता कोयले की खदान में काम करते थे, उसी रियल स्टोरी पर यह फिल्म बेस्ड है। दसरा कोयला खनन और इस धंधे का राजा बनने की लड़ाई के बारे में है। इसे श्रीकांत ओडेला डायरेक्ट कर रहे हैं। ये उनकी पहली पिक्चर है। दसरा के बनने की कहानी बड़ी इंटरेस्टिंग है। श्रीकांत के पिता खुद कोयला खदानों में डंपर चलाते थे। श्रीकांत ने उनकी कहानी लिखी और नानी जैसे सुपरस्टार को लेकर पिक्चर बना डाली। अपनी फिल्म पर आगे बात करते हुए नानी ने कहा, इसमें कंटेंट के साथ एंटरटेनमेंट भी है, इससे मास ऑडियंस कनेक्ट कर सकेगी। इसमें कोई लार्जर देन लाइफ कैरेक्टर नहीं है, आप हर किरदार से रिलेट कर सकेंगे, उनके साथ आप हंसेंगे और रोएंगे भी। कोईमोई में छपे रिपोर्ट के मुताबिक फिल्म में कुल 36 कट्स हैं। नानी के अनुसार 22 कट तो एक ही डायलॉग में है। उन्होंने ऐसा होने की वजह भी बताई। एक शब्द है जो तेलंगाना में कॉमन है, नॉर्थ इंडिया में उस शब्द का साउंड गाली जैसा होता है, इसलिए उसे सेंसर ने म्यूट करने को कहा। कहने का मतलब है मल्टीपल लैंग्वेज में फिल्म रिलीज करने की वजह से भी कट्स लगे होंगे। दसरा की ओरिजिनल लैंग्वेज तेलुगु है। 30 मार्च को इसे तमिल, कन्नड़ा, मलयालम और हिंदी में भी रिलीज किया जाएगा। 30 मार्च को ही अजय देवगन की फिल्म भोला भी थिएटर्स में लग रही है। आपके लिए तमाम जानकारी जुटाई थी मेरे साथी अनुभव ने। मैं हूं गरिमा, देखते रहिए lallantop cinema. शुक्रिया।
सिर्फ उनसठ रुपए महीने में पाइए यूट्यूब पर एल टी प्रीमियम। किसी भी प्लेटफॉर्म से तीन दिन पहले देखिए हमारे प्रीमियम प्रोग्राम जैसे guest in the news room, किताब वाला आदि। इसके अलावा बहुत कुछ। सब्सक्राइब करने के लिए lallantop के यूट्यूब चैनल पर जाकर क्लिक करें ज्वाइन बटन।